असलाम अलेकुम जी क्या हाल चाला आप लोग के उमीद करती हूं सब लोग ठीक ठाक होंगे मैं बिल्कु ठीक हो अलहमदोरे लाज़े अभी जो है सहरी का टाइम हो तो मैं सहरी कर रही थी और लास्ट व्लॉग में जैसे आपने देख ली होगा मैंने सहरी में क्या बनाया थ और यह बहुत बहुत मज़े की बनी थी फुपो को भी बहुत अच्छी लगी थी बड़े मज़े की बनी थी अगर इसी रस्पी आपको चाहिए और तो लास्ट व्लॉग देख लीजेगा उसमें मैंने शेयर कर दी थी आर रडी चैनल का मैं आपको पता रही हूं देसी ला पता रहनत करती है हर किसी कोई ने कोई जरूरत पीछे चुपी भी होती है जिसके लिए उसे जरूरत होती है तो मेरी आप लोगों को बताने का मकसद भी यह है कि आप लोग अगर इने स्पोर्ट करेंगे ने तो इनकी बहुत हैल्प हो जाएगी और जितनी बाते मैं आप लिए जरूर जरूर मानते हैं और इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूंगी देशी लाइफ विद मरियम के नाम से है आप लोग जाएगा जाके इने जरूर जरूर सब्सक्राइब करिएगा 5000 फॉलवर है मैं जाके जरूर चेक करूंगे आप वो जरूरत मंद है तो वो वाकी होता है और मेरी रिक्वेस्ट होती है कि आप लोग फिर जाएं उन्हें सब्सक्राइब करें अच्छे इनके चैनल पर आपको डेली लाइफ स्टाइल का व्लॉग मिल जाएगा और यह अपनी डेली रूटीन जो है वो शियर करती है कैमरे क सामने खुद नहीं आती पर्दे में रहे कर अपनी व्लॉगिंग कर रही होती है तो आपने इनके चैनल को जाना है जरूर देखना है मैंने इनके और यह वीडियो देखी थी अर्क वाली अच्छा मुझे इनका कॉंटेंट बहुत अच्छा लगता है क्योंकि इनका बड़ आर्क बना लो तो जैसे मैंने भी हाथ पांँ पर लगा यहाँ अपने रखे हो तो यह वीडियो आपके लिए बहुत है आप जान सकते हैं मैं खासे शायद आप इनसे बाकि बाकि डिटेल भी ले सकते हैं और के हवाले से लेकिमोझे इनका तरीका बहुत अच्छा लगा अ प्रशाने इनके लाइफ स्टाल डेसे रिलेटरी इनका व्लाग आपको इनका इनका अच्छा लगेगा मैं चैनल का लिंक जा दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूं जाके जरूर इने सब्सक्राइब करिएगा चे जिए उसके बाद हम ड्रेक्स सेरी से अफ़तारी की त पानी डालके मैं उसे पकने के लिए रख दिया था और यहां पर बी मुझे पार्सर रसी हुआ था यह और गैनिक एक्स का हर्बल शेंपू है जो के मैंने मगवाया था अपनी मदर इनलॉ के लिए यह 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 अपनी इनलॉग को इसकी हर्बल शेंपू इसके रिजर्ट बह बड़े शाइनी स्मूथ से हो जाते हैं लेकि मैं एक चीज़ बता दू कि अगर आपके बालों में कलर हुआ है या कोई ट्रीटमेंट हुआ है तो फिर यह शंपू आप मत यूज़ करिएगा क्योंकि और गैनिक शंपू जो होते हैं वो फिर हेर ट्रीटिड बालों पर काम न मैं आमीन यहां पर मैं मसाला बना रही थी मैंने आइल लिया उसमें एक प्यास एड़ कि क्योंकि मेरे पास जो है वो 600 ग्राम राइज हाफ के जिसे थोड़े जादा और जैसे प्यास हलकी ब्राउन ही उसमें दो बड़े साइस के टीमाटर तीन-चार हरी मिर्चे साबद ग लगते हैं प्लाओ के अंदर इसका बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है इसलिए मैं एड कर देती हूं अज़ार मैंने कोई भी फ्राइड आइटम नी बनाना था मेरा बिल्कूल भी दिल ने कर रहा था पदह नहीं अठारा रोजे हो गया अलहम्दोरिला से इतने फ्राइड प्राइड आइटम खाने को ना इतना इतना इंसान जब खा लेता ना फिर दिल भर जाता है ख्यार रैस्पी मैं बता देते हैं आप कहेंगे बोलती गई है रैस्पी तो बताई नहीं है इसने बस यखनी में से मैंने चिकर डाल दिया थो से थोड़ा सब फ्राइड किया मसा एक चुठकी में कसूरी मेथी इसमे एट करूंगी दम के वक्त सिर्फ एक चुठकी से जादा नहीं और इसे डाल के आप दम पे रख देंगे कसूरी मेथी जब आप डालते हैं ना दम के वक्त तो जो खुश्बू उटती है पलाओ के अंदर पूरा मैं कहते हूं गली महक जाती है खुश्बू से और यहाँ में ब्रोको अभे बना रही थी और यह पर जो cash Cr बहुत जादा लगते है लेकिन अच्छे लगते है आलू को ने अपने बहुत बारीAud काट लेना है मैं तो किश हर की मददस से हो किया वज़ए बारी बारीक काटिया तो इसा दूसरे सब्सक्राइब नमक मिर्च जीरा धनिया और कसूरी मेथी डाल के बैटर बना लिए इसमें आपने थोड़े थोड़े करके आलू लेने थोड़ा सा बैटर डालने क्योंकि आप सारे अलू एकदम से डाल देंगे तो पानी छोड़ेगा बैटर पतला हो जाए आपने इसके यू पकोड़े बना लेने तो इसलिए मैं इसको न जंजट पकोड़ा कहते हूं क्या खरे लखल्क किली मुहमदु सेदु नकोनी वा था कालै मुहमदु सेदु नकोनी वा था कालै यहां पर हम लोगों ने अफ्तारी के फ्तारी करके हम जैसे फ्री हुए तो अचानेक से बारिश जो है वो स्टार्ट होगी तो मौसम इतना अच्छा हो गया था ना पहले एक दो तिन पहले लग रहा था कि गर्मी आ गई ना क्योंकि मौसम ना थोड़ा गर्म हो गया लेकिन अब दोबारे से बारिश हो का सिसला ना शुरू हो गई और मैं कल नीज़ में सुन रही थी बता रहे थे कि मैं पेर ना एक वीक तक बारिश है रहेंगे उसे मौसम फिर से ठंडा हो गया यह से लग रहा था कि फरवरी ना तो सब गय था आपके सर में दर्द हो रहा है तो बीपी चेक करें तो मैंने करवा लिया था लेकिन अब मेरे सर का दर्द कुछ बैटर हो जाता है लेकिन फिर खतम भी हो जाता है और यहां से फिर नेक्स टे का व्लॉग स्टार्ट होता है यह अभी ड्रैक सुभा दस बजे का तो दस बजे का दैडिरि सोरी नो बजे का टाइब हो रहा था और आग मैंने सहरी से रिकॉर्ड नी किया क्योंकि मैं भूल गई थकूर्ट मैं नींद में चाजने के व्लूद कर रहा था तो रिकूर्ड करने को कि अठ्नी जल्दी से सहरी की नमास पेड़ दू द्यूνती ह से ही थी और मैं अम्मा के घर आने के लिए न कोई इत्ता त्यार शाखन नहीं होती हुआ मैं SIMPLE सा सुट महीं लेती हूँ और मैं आमme के घर आ जाती हुआ और यहाँ पर बस whatsapp के अभर जागी थी यहां मेरी ढरत मेरी सेहत के लिए दुए कर दीजेगा बस फाइका मेरे लिए क्या बना रही है वो कोड़े कुछा जाइब ले समोसे अच्छा लाओ और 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 अपका करें आपको रॉडर कर दियो अम्मी आप और क्या मखबाओ की मेरे लिए अम्मी ना मुझे जलेबी मगा के दो और आलू अला समोसा भी दो जलेबी तो तो बता हूं सिखाओ कि मेरे क्या बाता है अगर मेरे कोई हैं चाहिए बतादे ना बुलाओ ना यानि एक पर आदूंगी तो यह कुछ सा मसाला यूज कर रहे हो हटकल पलाओ ब्रियानी यानि कमाल इसका अगटेश टेस्टी होई तो अच्छा उसका मैं कुछ पर नहीं पर फोकस करो अच्छा अच्छा बनाओ बस यहां पर फिर अफ्तारी का टाइम हो गया थो और मैं इस किचन को बड़ा याद करती है यहां पर मैंने अपना यूट्यूब की जर्णी है और मैंने यहीं से स्टार्ट की तो इसके साथ ने एक बड़ी यादे वबस्ता है मेरी और मैंने जाना फिर अपनी दोस्त को भी आज गुलाया वाद था उसे फिर मैंने मेसेज कर दिया था कि आज मैं आई वीव तो तो हम आ जाना तो फिर वो आ गई थी और यहां पर बस हमने दस्तरखान लगा दिया था और हम रोजा खुलने का वेट कर रहे थे अशर सर चामल की डिशीदर करें दिखाएं शकले यह लोग अच्छे बनाएं चामल देखने में अच्छे लग रहे हैं मैं खाके बताँगी रो अच्छे ना हुए तो तो टू अज फेल आज अशर घ्टिए अशर ना पूल को अच्छे ना देखन जो दोड़ा गए वाली अजान पर रोगा नहीं कुलता सबसे पहले थे साथ है वाली अज़ आज़ान पर रोजा झाले कुलता है अच्छे बने चामलों की हुद ही तार मैं अभी कजूर पर कुछ दो आप खुल दो आप खुल दो आप खुल लो अफ्तार के वग जो है न वो शुकल मिला चलता रहता है क्या अफ्तार पर सब थे मैंने दोस्त को भी बुलाया वाद था वो थी और फिर मेरी मामों की बेटी आई भी थी वो मेरे साथ ही आई थी है न तो शुकल खुदी चलता रहता है दस्तर खान पर चीज बताती है जो हमाई घर में बनती हो वह है यह जो रिवाज था न अपने घर में रमजान में मैंने निकाला था और हर अल्टरनेटिव डे पर मैं बनाती थी और बड़े शौक से हाते तो आज मैं हाई हूं तो मे आप लोग अच्छा लगा होगा अब आप से जी नेक्स वीडियो मिलाकात होगी अपना क्या रखिए खुश रहिए जी अल्लाहफेज